आप सब को मेरा नमस्ते ये सेशन में मैं आपको पूरकाहर के बारे में बताने वाली हूँ ज्यादा तर पूरकाहर तो जैसे हम लोगे ने पहले सेशन में डिसक्स करी लिया है लेकिन बहुत टाइम फील्ड में इस्यूस आते हैं मां बोलती है बच्चा खाता नहीं है, मां बोलती है बच्चा रोता है इसको घर का खाना नहीं चाहिए, बहुत सारे से इश्यूस आते तो उसके बारे में मैं आपको आज बताने वाली हूँ कि क्या-क्या इश्यूस हम लोग को देखने को मिलते हैं सबसे पहले तो जो आदत हम लोग बच्चों में डालेंगे वो आदत कायम रहेगी तो आपको अच्छी खाने की मामले में आपको अच्छी आदते डालनी है अगर बुरी आदत पहले से पढ़ गई तो वो आदत चलती रहेगी और फिर बहुत तकलीफ होती है तो अच्छी आदते क्या है जब भी खाने के बारे में अच्छी आदत मतलब क्या होता है कि बच्चों को हमेशा जो मीठा खाना है वो बहुत अच्छा लगता है तो आपको मालूम होगे कि थोड़े बच्चे बड़े होते तो बोलते हैं चॉकलेट दो ये बिस्किट दो ये दो ये biscuit chocolate वो जो आदत है, वो आदत कहां से लगी, तो आपको धान में रखना है कि पहले दो साल आपको बच्चों को बिलकुल शक्कर वाली चीनी नहीं देनी है, good नहीं देना है, और जो मद होता है, मद भी नहीं देना है, ठीक है, जब भी बच्चे को ये taste की आदत नहीं होग तो ही बच्चा अलग अलग प्रदार्थ खाना सिखेगा, बच्चे को सिखाना है कि स्वीट टेस्ट के अलावा बहुत सारे टेस्ट है, तो उनको वो टेस्ट के टेस्ट डेवलप कीजिए, ठीक है, बहुत टाइम बड़ा जबी बड़ा बच्चा हो जाता है, तो मा दूद में नहीं डालना है, उसको बहुत सारी माएं ऐसी होती है कि छे मेने पे वो जो खीर किलाती है बच्चो को, खीर ज्यादा वो शक्कर वाली चीज, गुड वाली चीज, पॉरिज चैसे देती है, तो वो आपको बिलकुल बिलकुल नहीं देना है, बहुत सारे मदस ऐ कि भार के जो सीरिल बॉक्स आते हैं, तो दो सीरियल में तो बहुत शक्कर भरा होता है, तो शक्कर वाला भार का खांब बिलकुल नहीं देना है, दूसरी बार क्या होता है कि कभी-कभी बच्चह थोड़ा बड़ा हो जाता है, लिक 5,5-2,5 साल का, और अगर बच्छा ठीक तरह से बोलता है तो वो क्या करता है कभी कभी मां को बोलता है मुझे यह खाना नहीं खाना है मुझे मैगी खानी है मुझे यह खाना है और बहुत सारे ऐसे फैमिलीज में क्या होता है कि अगर बच्चा कुछ मांगता है तो वो लोग तुरंत ही दे देते हैं अच्छा नहीं काना है कोई बात नहीं चिंता चलो को यह का लो ठीक है तो हम लोग को वह सब्स्टिट्यूट नहीं करना है सब्स्टिट्यूट मतलब की बच्चे ने अगर घर का खाना नहीं खाया और आपने आपको बोलना है कि अगर घर का खाना नहीं काना है तो कोई बात कोई बात नहीं बूखा सोएगा चलेगा, आपको दूज भी नहीं देना है, सिफ पानी देना है, और उसको थोड़ा भूखा रखो, लेकिन उसको अगर आप उसको आदट डालेंगे, तो बच्चा तो नहीं खाना नहीं खाया, चलो मैं आपको तेरे को जो अच्छा लगे, मैं बना के देती sweet खाने की उसको आदत लग जाएगी, तो आपको ध्यान में रखना है, आपको थोड़ा strict होना है, पहले से strict होना है, बच्चा है तो क्या हो गया आपको, बिल्कुल आपको बताना है कि घर में बॉस कौन है, घर में जो माता होती है, वो बॉस होती है, देखें बच्चा तो उस पे ध्यान अटना है, बहुत टाइम क्या होता है कि बच्चा जैसे, मैं थोड़े बड़े बच्चों की वापस बात करें हूँ, दो साल के उमर के बड़े बच्चे, बहुत टाइम क्या होता है कि बच्चा जैसे उठता है तो मा उसको पहले बड़ा सा ग्लास में दू पहले नहीं देना है, पहले उसको खाना देना है, खाने से उसका पेट भरना है, बाद में उसको दूद देना है, ठीक है, दूसरा क्या होता है कि जब आप बाहर का दूद देते हो, तो उसका पेट भर जाता है, तो जो खाना होता है, खाना नहीं खाएगा बच्चा, तो वो आपको ध्यान में रखना है ठीक है कभी कभी क्या होता है कि हम लोग को भी ऐसी मदर्स को आदत होती है कि अगर बच्चे को कुछ अच्छा नहीं लगता है तो हम वैसा काना बनाते नहीं उसके लिए कि अगर भी बच्चे को सिखाना है कभी कभी क्या होता है कि पंदरा से सोला टाइम आपको उसको ट्राइक करना पड़ेगा बच्चों के खाने में बेंगन लाने की तबी जाकि वह बच्चा सिखेगा और टेस्ट डेवलब होगा तो एक रूल आप घर में कर सकते है कि कुछ भी बना है अगर बचे को अच्छाने लगता है लेकिन सिर्फ एक चममच उसको ट्राइ करनी है अगर पहले से रूल बना देंगे तो बच्छा क्या करेगा पहले 10-12 टाइम से एक चममच खाएगा और मुझे अच्छाने लगता है लेकिन 14-15 टाइम के बाद कभी उसको वो टेस्ट डेवलप हो जाता है और फिर वो ज्यादा मांगेगा तो वो भी आप ऐसा है कर सकते हो बहुत ही अक्सीर आइडिया है जो आप घर सकते हैं घर के बचों के लिए दूसरा यह प्रॉब्लम कि जभी बच्छा बढ़ा हो जा लाते बचू के लिए, जासी का भी बढ़िया तो उसको चोटलेट दिया, तो वो बच्चे को चोटल बच्छे आदद बूरी तरह से लग जाता है क्यूंकि चोटलेट में शक्कर है उपकाण फूरा मन को अडिक्षिन है, जैसे दारू का अडिक्शन है, जैसे तो आपको बोलना है कि या तो ये चौकलेट फ्रिज, अगर फ्रिज है घर में तो फ्रिज में रखते, उसके लिए एक अलग खाना बनाना है, या अगर फ्रिज नहीं है तो वो मटकी में या कहीं पर भी रख सकता है, तो आपको बोलना है कि ये अभी तू रखते, इतवार क दिन आपको जितना उसको खाना है वो खा सकता है तो आप दीरे दीरे अगर ऐसा सिखाएंगे उसको तो पहले दो-तीन इतवार वो याद करके वो चॉकलेट खाएगा लेकिन जैसे वो दलत निकल गई उसको शक्कर की आदत उसकी चुट गई तो वो इतवार को भी भूल जाएगा और फिर दो-तीन हफते के बाद उसको याद भी आएगा तो खाएगा तो बोलेगा अरे यह तो भॉच करवाला है अच्छा नहीं है मुझे अच्छा नहीं लगता है तो आपको ऐसे ट्रिक करके उसको बच्छे को शक कर की विसकित की चोकलेट की आदते निकालनी है ठीक है ओर हर टाएम जब भी आप बोले कि क्यों ये और नहीं काना है आपको उसके साथ मतलब उसको लॉजिक सकाना है अगर ये पुअ लॉजिक सखाएंगे जंग फूड का भी वीडियो आप देखेंगे तो उसमें भी आपको पता चलेगा कि क्या होता है कि अगर बच्चे ने जंग・फूड काए तो इंफेक्ट अगर बड़ा बच्चा है तो आप जंग・फूड वीडियो भी इसके साथ बैठ के आप पता सकते है कि क्यों ऐसा काना है, क्यों ऐसा नहीं खाना है, उसके शरीर पे क्या आसर होगा, आगे जाके क्या आसर होगा, थोड़ा-थोड़ा उसकी भाशा में अगर आप समझाएंगे तो वो लॉजिक सिखेगा, और फिर जबी वो भार भी जाएगा, तो वो उसको याद रहेगा कि न तो मैंने जैसे बताया और आराम से पानी पिला और इसको बूलो कि जब भी भू को होए आप वापस आओ दो तिन टाइम आप उसको भार का खाना नहीं देंगे उसको जो अच्छा लग रहा है वो नहीं देंगे तो अटोमेटिक वो घर का खाना खाना चालू कर देगा थीक ह तो यह आपको strictly आपको यह follow करना है बाकी का तो आपको अलग-अलग recipes जैसे हमनों बताई हुई है आपके पुरकार में बहुत सारी recipes हमने बताई हुई है nutritious snacks भी बताई हुए है बहुत सारी जो adult recipes बच्चे भी खा सकते हैं तो आप अलग-अलग recipes बताएंगे तो बच्चा डेफिनिल खाएगा दूसरी बात है कि बहुत सारी बच्चों को आदत होती है ketchup लेना, ketchup के साथ या कुछ बहार का कुछ sauce हो गया उसके साथ तो वो भी आदत आपको निकालनी है क्योंकि वो ketchup में बहुत शक्कर की मात्रा बहुत ज्यादा होती है जितना हो सके आप अपने family में भी सबको बताएं कि बच्चों के लिए chocolate या biscuit ना लाएं इसके लिए dry fruits है या nuts है या कोई भी अच्छी जो healthy चीज है अगर लाएंगे तो बच्चे की आदत पी अच्छी रहेंगे तो आपको पहले से ही वो सब बाते आपकी mother या mother-in-law है या father है father-in-law husband है उनको सबको साथ में लेकि आपको ये पहले बात करनी है कि हम लोग को कौन सी आदते बच्चों में डालनी है ठीक है तो ये तो होगे आपका you know fussy eaters कि मिलब बहुत सारे बच्चे होते हैं वो बहुत तकलीव देते हैं जब ही खाना खाते तो बहुत डिफिकल्ट रह जाता है तो ये अगर कुछ भी आपको सवाल है तो आप definitely मुझे email कर सकते हैं धन्यवाद कर दो कर सकते हैं